ऑलराइट गाइस, तो हम लोग गाइस यहाँ पे सीख रहे थे Examportal using Spring Boot and Angular. और गाइस इस वीडियो में हम लोग बहुत ही कमाल की चीज़ करने वाले हैं। अगर आप ये वीडियो देख लोगे तो आप Angular की पावर देख लोगे, ठीक है। इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग पूरे वेबसाइट में loader यूज़ करने वाले हैं, loader लगाने वाले हैं। अभी तक हम अपने वेबसाइट में, अपने वेब ऐप में, Examportal में कहीं भी हम लोग ने loader नहीं यूज़ किया। जिसको loader नहीं पता वो समझ ले कि अभी हम ऑल क्विज पे क्लिक करते हैं, लॉगिन करते हैं, तो जितनी भी एच टी टी पी रिक्वेस्ट हमारे बैकएंड सर्वर पे जाती हैं, कोई भी आपको यहाँ पे नेविगेशन या कोई भी आइकन नहीं दिखता है या लोडिंग कोई भी नहीं दिखती है। इस वीडियो में हम लोग सिर्फ तीन लाइन के अंदर हम लोग पूरी वेबसाइट में हर जगह loader लगा देंगे। अपने आप जितनी भी रिक्वेस्ट बैकएंड में जाएंगी सब पे अपने आप से loader लग जाएगा। तो आप खुद सोचो कितनी कमाल की चीज़, सिर्फ और सिर्फ तीन चार चीज़ आपको करनी होंगी बस step by step. और आप नेट से देख के भी कर सकते हो, बट यहाँ पे मैं एकदम कॉम्पैक्ट तरीका बताऊंगा कैसे आप बहुत आसानी से कर सकते हो। करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं, एन नंबर ऑफ चीज़ें अवेलेबल हैं, खुद से मैनुअली भी डिसाइड कर सकते हो, डिज़ाइन कर सकते हो चीज़ों को। बट अगर आपके पास अवेलेबल है तो फिर क्यों डिज़ाइन करना भाई, आप अपने प्रोडक्ट में यूज़ करो ना। चलते हैं अब हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो हमने सबसे पहला स्टेप क्या कर लिया, हमें, हमने अपना बैकएंड का सर्वर स्टार्ट कर लिया है और हमने अपना फ्रंट एंड का सर्वर यहाँ पे स्टार्ट कर लिया है। एंड सब कुछ क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले सब कुछ क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। हम लोग परफेक्टली सर्वर स्टार्ट करें, लॉगिन कर लिया। अभी तक आप देखो, पहले मैं स्टार्टिंग से दिखाता हूँ, अभी तक हमने लॉगआउट कर दिया। एंड सपोज मैं यहाँ पे लॉगिन मार रहा हूँ, यहाँ पे मैं सिंपली लॉगिन मार रहा हूँ और आपको कोई भी loader देखने को यहाँ पे नहीं मिल रहा है। परफेक्ट है। स्टार्ट पे जा रहे हो वहाँ भी नहीं दिख रहा है। इवन आप स्टार्ट क्विज करोगे, कोई जस्ट लोड होंगी, वहाँ पे भी आपको loader नहीं देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो हम लोग लगाते हैं, हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। सबसे पहले मैं पेंट ओपन कर लेता हूँ और वहाँ पे कुछ लिखता हूँ। पेंट ओपन कर लेता हूँ, अगर नहीं भी ओपन करते हो तो आप समझ जाओ क्या है, बट फिर भी लिखने के लिए चीज़ें मैं पेंट ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं N G X U I loader, ठीक है। N G X U I loader एक बहुत ही मतलब कह सकते हो कमाल का पैकेज है Angular के अंदर, जिसको यूज़ करके हम लोग मतलब क्या कर सकते हैं, अलग-अलग तरीके के लोडर्स हम अपने वेबसाइट में यूज़ कर सकते हैं। तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको सिंपली अपने क्रोम पे चले जाना है एंड, uh, डॉक्यूमेंटेशन, मैं हमेशा कहता हूं कि आप डॉक्यूमेंटेशन जरूर यूज़ करिए, डॉक्यूमेंटेशन यूज़ करिए काम करने के लिए, ठीक है। क्योंकि जब डॉक्यूमेंटेशन यूज़ करोगे तभी आप चीज़ें सीखोगे। तो रिकमेंड मैं हमेशा करता हूं कि आप बिना डॉक्यूमेंटेशन की चीज़ें मत करिए, फिर भी बहुत सारे लोग मतलब पढ़ के याद करके करते हैं, ठीक है। तो हम लोग चलेंगे गूगल पे और यहाँ पे टाइप करेंगे N G X E Y loader, और चाहो तो आप ब्रैकेट में Angular भी टाइप कर दो, बट कोई इशू नहीं। सबसे पहले जो वेबसाइट ओपन होगी N P M J S dot com, इसी को ओपन कर लेना है। एन पी एम पैकेज, यहाँ से बहुत सारे पैकेजेस मिलते हैं, आप बहुत सारे बहुत सारे बार आप लोगों ने यूज़ भी किया होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये है हम लोग का पैकेज। तो आप देखो यहाँ पे 55,317 डाउनलोड्स वीकली हैं, तो काफ़ी लोग इसको यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे बहुत सारे लोडर्स आपको दिखाए भी गए हैं, यहाँ पे प्रोसीजर बना लिखा हुआ कैसे इंस्टॉल करना है। बट आपको क्या करना है, सबसे पहले इसको टेस्ट करना है, तो इसके लिए इनका होम पेज है tdev.app, इसको ओपन कर लीजिए, ठीक है। ये जो वेबसाइट है तो आपको यहाँ पे लोडर दिख जाएगा एंड यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके से लोडर आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग लोडर यूज़ कर सकते हैं, ये सारे लोडर देख करके यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। अब आप क्या करिए, आप अपने हिसाब से इसको आराम से बैठिए, टाइम दीजिए और लोडर यहाँ पे चला चला के कलर वलर सब सेट करके एंड अपना देखिए, ठीक है। ये परफेक्टली है। अब हम सबसे इसके बाद में चलेंगे गिटहब रिपोजिटरी पे इनके, तो हमने क्लिक कर दिया गिटहब रिपोजिटरी पे एंड यहाँ पे भी आप देख सकते हो इन्होंने सारे स्टेप्स दे के रखे हैं कि सबसे पहले आपको npm install ngx dash ui dash loader करना होगा, तो हम अभी इसको इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। उसके बाद आप इनका डॉक्यूमेंटेशन कहीं पे मिल जाएगा, तो शायद हाँ ये जो वेबसाइट थी tdev.app, यहाँ पे जहाँ पे आपके लोडर की कॉन्फ़िगरेशन थी वहीं पे आप सिंपली डॉक्यूमेंटेशन पे क्लिक करिएगा तो ये इस ब्लैक ब्लैक पेज पे ले आएगा। यहाँ पे आपको सारी चीज़ मिल जाएंगी, ठीक है, आपको सारी चीज़ मिल जाएंगी। step by step इस पूरे डॉक्यूमेंटेशन को अच्छे से पढ़ना है, देन आपको लोडर अपने हिसाब से यूज़ करना है। अब मैं चलता हूँ आपको वो तीन चार तरीके करने, आ, तीन स्टेप्स करने कि पूरे वेबसाइट में कैसे हम लोग अचानक से लोडर लोड करें। तो सबसे पहला तरीका कॉमन है, आप सिंपली आपको इंस्टॉल करना है, तो आप देखिए npm install dash dash save save ngx ui loader, इस लाइन को कॉपी कर लीजिए। अगर आप सेव नहीं भी लिखोगे तब भी चल जाएगा, बट फिर भी हम लोग कॉपी कर लेते हैं। एंड यहाँ पे आते हैं, हम लोग एक टर्मिनल ओपन करते हैं अपना, ठीक है। यहाँ पे एक टर्मिनल ओपन कर लेते हैं, हल्का सा इसको ऊपर कर लेते हैं एंड पेस्ट कर देते हैं एंड एंटर कर देते हैं। मैं इसको पहले से इंस्टॉल करके रखा हूँ, बट आप लोग इसको जब क्लिक करोगे तो आप इसको इंस्टॉल कर लोगे। सो, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, इंस्टॉल हो जाने देते हैं, ठीक है। तो तब तक हम लोग यहाँ पे आते हैं गाइज, और यहाँ पे हम लोग इंस्टॉल होने के बाद आप देखो आपको क्या यूज़ करना, सबसे ऊपर चलते हैं एंड यहाँ पे जब एक बार ये इंस्टॉल हो जाएगा, ये वाला प्रोसेस फॉलो हो जाएगा, इसके बारे में आप पढ़ सकते हो, यहाँ वर्जन वगैरह है, किस वर्जन पे क्या इंस्टॉलेशन करना है, ठीक है। तो हम लोगों ने ये इंस्टॉलेशन किया क्योंकि हम लोग शायद लेटेस्ट लेटेस्ट वर्जन पे। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको N G X U I loader module आपको लगाना है अपने ऐप डॉट मॉड्यूल में। तो हम लोग चलते हैं एंड यहाँ पे आना है आपको, कंट्रोल पी पे क्लिक करना है और यहाँ पे app dot module dot T S file open करनी है एंड इसको हल्का सा नीचे कर सकते हो आप, कोई इशू नहीं, ठीक है, हल्का सा नीचे कर देते हैं। एंड यहाँ पे हम लोग आते हैं, ठीक है। सबसे पहले आप चाहो तो इंपोर्ट कर लो, बट ऑटो इंपोर्ट हो जाएगा, हम लोग यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं एक्सटेंशन, ठीक है। तो अपने इंपोर्ट्स वाले एरे में आएंगे एंड एरे के अंदर आके यहाँ पे सिंपली हम लिखेंगे N G X N G X E Y loader module, perfect है।
That's it. तो हमारा मॉड्यूल लग गया। अब मॉड्यूल लगने के बाद ये पहला स्टेप हो गया, आपको मॉड्यूल लगाना था। उसके बाद आपको ये वाला जो टैग है उसको यूज़ करना है जहाँ पे आपको दिखाना है loader. तो इसको मैं डालूंगा अपने रूट कंपोनेंट। रूट कंपोनेंट के अंदर जो हमारा मेन कंपोनेंट है जिसके अंदर और सारे कंपोनेंट्स आ रहे हैं, तो वो है ऐप कंपोनेंट। तो हम लोग इसको चलेंगे एंड हम लोग अपने यहाँ पे आएंगे एंड कंट्रोल पी पे क्लिक करेंगे, यहाँ टाइप करेंगे app dot component, app dot component dot H T M L file में यहाँ पे। तो जितने भी कंपोनेंट डायनेमिकली लोड हो रहे हैं आपको पता होगा वो यहीं पे राउटर आउटलेट के अंदर हो रहे हैं। तो हम यहीं पे दिखा देंगे इस app nav bar, app nav bar के ऊपर, यहाँ पे सिंपली आप पेस्ट कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद अब ध्यान से देखो, अब आपका एनजीएक्स दो स्टेप में, एक आपने मॉड्यूल को इंपोर्ट किया है अपने इंपोर्ट्स वाले एरिया में ऐप मॉड्यूल के अंदर, एंड दूसरा आपने सिर्फ ये टैग लगाया है N G X E Y loader का, ठीक है, टैग लगाया है ऐप कंपोनेंट में लगा दिया क्योंकि इसी के अंदर सारे कंपोनेंट्स लोड हो रहे हैं। दो स्टेप हो गया। अब दो स्टेप में आपकी कॉन्फ़िगरेशन हो चुकी है। आपकी कॉन्फ़िगरेशन का मतलब अब आपका कॉन्फ़िगरेशन हो चुका है, सारा सारा कॉन्फ़िगरेशन हो चुका है N G X E Y loader का। अब आपको loader दिखा, आप loader कहीं भी दिखा सकते हो। तो loader दिखाएंगे कैसे? Loader को दिखाने के लिए आपको एक सर्विस मिलेगी, ठीक है, N G X E Y service करके मिलेगी। सो आप देख लो N G X E Y loader service, ये वाली सर्विस, इस सर्विस को यूज कर सकते हो कहीं भी, किसी भी कंपोनेंट के अंदर आप इसको इंजेक्ट कर सकते हो। Private N G X service colon N G X U I loader service, इस किसी भी कंपोनेंट के अंदर अपने कंस्ट्रक्टर के अंदर इसको इंजेक्ट करके एंड उस पर आप loader को दिखा सकते हो। जैसे अगर आप इस सर्विस से कॉल कर लोगे स्टार्ट मेथड, तो आपका loader स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। स्टॉप कर दोगे तो ये आपका loader स्टॉप हो जाएगा। स्टार्ट बैकग्राउंड कर दोगे तो हल्का सा बैकग्राउंड में दिखेगा, एंड स्टॉप loader कर सकते हो तो वो loader को स्टॉप कर देगा। सो I think आप समझ गए। तो इस चीज़ को मैं मेंशन करना चाहूँगा कि दो स्टेप के बाद आपकी कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी एंड आप क्या कर सकते हो, आप इस सर्विस को यूज़ करके इंजेक्ट करके एंड काम कर सकते हो। तो आपको कंस्ट्रक्टर मिलेगा किसी भी, किसी भी, आ, किसी भी कंपोनेंट के अंदर कंस्ट्रक्टर मिल जाएगा। तो हम लोग को इंजेक्ट करना तो भाई आता है, इतनी सारी चीज़ें करें। सबसे पहले एक वेरिएबल ले लेंगे, loader सर्विस या अंडरस्कोर loader ले लेते हैं, ऐसे ले लेंगे एंड वहाँ पे हम लोग ये वाली सर्विस लिख देंगे, that's it. अब हमें क्या करना होगा, कभी भी मतलब किसी उस सर्विस के अंदर, उस कंपोनेंट के अंदर कहीं भी हमें अपना कंपोनेंट दिखाना होगा। जैसे आप चाहते हो कि भैया कंपोनेंट loader दिखने लगे, तो आप इस सर्विस पे सिंपली कुछ नहीं करोगे, सिंपली आप स्टार्ट फंक्शन कॉल करोगे तो आपका स्टार्ट हो जाएगा। और मान लो चार सेकंड पाँच सेकंड बाद जब रिक्वेस्ट वापस आएगी तो आप स्टॉप कर दोगे। बट ये हम लोग नहीं करने वाले, ये तो मैनुअली हो जाएगा, हर बार मैनुअली आपको लिखना पड़ेगा। बट हम लोग चाहते हैं कि ऑटोमेटिक जितनी भी रिक्वेस्ट जाए सर्वर पे ऑटोमेटिक सबके लिए अपने आप हो जाए, हमें ना करना पड़े। तो हम लोग अगर डॉक्यूमेंटेशन में आते हैं नीचे तो आप ये सब चीज़ पढ़ लो। ये basically N G E Y loader service के मेथड्स हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। उसके नीचे आएंगे आएंगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा आपको यहाँ पे दिखेगा कस्टम टेम्पलेट भी आप यूज़ कर सकते हो, परफेक्ट है, ये सब चीज़ आपको पता हो चली गई होंगी। एंड then उसके नीचे अगर हम लोग आते हैं तो देखो automatically show loader for router events. तो अगर ये वाला तरीका यूज़ करोगे तो क्या होगा कि जब आप एक कंपोनेंट से दूसरे कंपोनेंट पे जा रहे हो यूजिंग राउटर, तब अपने आप से लोडर दिखेगा। तो ये अभी तो फिलहाल हमें नहीं यूज़ करना, हमें सिर्फ एच टी टी पी रिक्वेस्ट पे लगाना है। आ जाते हैं नीचे तो आप देखोगे यहाँ पे automatically show the loader for H T T P requests, ये वाला हमें चाहिए कि हमें ऑटोमेटिकली हर एक रिक्वेस्ट जा रही है सबके लिए लोडर लगा देंगे, हमारा सारा काम हो जाएगा, परफेक्ट है। ठीक है, तो हमें क्या करना होगा, कुछ नहीं करना होगा, हमें बस एक मॉड्यूल और लगाना होगा अपने ऐप डॉट मॉड्यूल के अंदर। आप देखो यहाँ पे उसका नाम है N G X E Y loader H T T P module, E Y loader H T T P module. तो हम लोग आ जाते हैं अपने इसमें एंड सिंपल यहाँ पे लगा देते हैं N G X E Y loader loader H T T P module, that's it. इसको सेव करेंगे, बस तीन स्टेप हो गया। ठीक है, एरर तो नहीं आ रही भाई, तो आई डोंट थिंक एरर आ रही है, एरर आ रही है, एरर आई क्या? सो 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 एरर कुछ आ रही है, ठीक है, एरर आ रही है, ओके ओके ओके। तो एक बार हम लोग अपने सर्वर को रिस्टार्ट कर लेंगे भाई, एक बार हम अपने सर्वर को क्या कर लेंगे, रीस्टार्ट कर लेंगे एंड देन फिर से रन करेंगे। ठीक है, अगर कोई एरर आती है तो ऑब्वियसली बात है एरर का सोल्यूशन हमें मिलेगा। एंड तब तक हम लोग आके पढ़ते हैं। इंपोर्ट्स के अंदर लगाना था N G X E Y loader H T T P module, जो कि लग चुका है एच टी टी पी मॉड्यूल। ठीक है, एंड इंपोर्ट कर लेंगे। By default it's show background loader, तो बाय डिफॉल्ट ये बैकग्राउंड लोडर दिखेगा, बट अगर आपको फोरग्राउंड लोडर दिखाना है तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा कॉन्फ़िगरेशन और करना होगा। तो इतने से आई थिंक हमारा काम हो चुका होगा एंड अभी जनरेट हो रहा है, हाँ परफेक्ट, इतने से हमारा काम हो चुका है, कोई इशू नहीं। ठीक है, इतने से काम होने का मतलब क्या है कि आपको तीन स्टेप में काम हो गया, सारे सारे अपने आप से एच टी टी पी जितने भी रिक्वेस्ट हैं रिक्वेस्ट हैं सब पे कॉन्फ़िगरेशन हो गया है। सबसे पहला आपको N G X E Y loader module import करना था, देन आपको टैग यूज करना था, ये वाला ये वाला टैग यूज करना था, परफेक्ट है। एंड देन उसके बाद आपको N G X E Y loader H T T P module लगाना। पूरे प्रोजेक्ट के लिए हर एक एच टी टी पी रिक्वेस्ट के लिए लोडर आपका कॉन्फ़िगर हो चुका है। दिखाता हूँ मैं आपको। आ जाते हैं वापस एंड Examportal में, एंड सबसे पहले मैं लॉग आउट कर देता हूँ। ठीक है, एंड सिंपली मैं लॉग आउट लॉग इन करने की कोशिश करूंगा। आप लोग क्या करिएगा, आप लोग यहाँ पे देखिएगा, हल्का सा मैं आपको दिखाने की दिखाने की कोशिश करता हूँ हल्का सा। ठीक है, सो मैं जहाँ पे <laughs> बैठा था एक्चुअली, यहाँ पे आप देखिएगा हल्का सा, ये देखिए इस साइड देखिएगा। ठीक है, सो मैं क्या करता हूँ, इसको हल्का सा फुल स्क्रीन पे भी करता हूँ तो आपको दिखेगा। तो बस वेट कर रही है। ठीक है, सो आप क्या करिएगा, यहाँ पे देखिएगा नीचे के साइड देखिएगा, तो मैं सिंपली लॉगिन पे क्लिक करता हूँ। ठीक है, सो आप देखिए यहाँ पे एक लोडर दिखा और जैसे रिक्वेस्ट कंप्लीट हो गई अपने आप से लोडर गायब हो गया। देन मैं फिर से क्या करता हूँ, एप्टीट्यूड क्विज प्रैक्टिस पे क्लिक करता हूँ, ये देखिए, ठीक है, परफेक्ट है। जीके पे क्लिक करिए, देखिए प्रोग्रामिंग पे क्लिक करिए एंड स्टार्ट क्विज पे क्लिक करेंगे तो कुछ लोड होगा, परफेक्ट है। ये लोडर हमें तभी दिख रहा है जब रिक्वेस्ट जा रही है, और अपने आप से जब रिक्वेस्ट कंप्लीट हो जा रही है, सर्व हो जा रही है, सर्वर रिस्पॉन्स भेज दे रहा है, तो हमारा अपने आप से क्या हो जा रहा है, रिक्वेस्ट अपने आप से जब कंप्लीट हो रही है तो हमारा लोडर बंद हो जा रहा है। तो ये है ना कमाल की चीज़ भाई। बट अगर कोई नॉर्मल मतलब चाहते हो कि एकदम अच्छे से लोडर दिखाना तो आपको क्या करना होगा, बेसिकली इस इस लोडर को बोलते हैं हम लोग, जो किनारे साइड दिख रहा था इस लोडर को हम लोग बोलते हैं बैकग्राउंड लोडर। अब हम लोग चलते हैं और देखते हैं हम लोग अपना फोरग्राउंड लोडर। तो फोरग्राउंड लगाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहीं पे आएंगे N G X E Y loader H T T P module dot हम लोग यूज़ करेंगे फॉर रूट, एंड रूट के अंदर हम लोग कॉन्फ़िगरेशन कर देंगे, यहाँ लिख देंगे आ, लिख देंगे सो फोरग्राउंड कोलन ट्रू। तो ये बेसिकली एक ऑब्जेक्ट है, इसके अंदर प्रॉपर्टी है show foreground colon true. इसका मतलब अब फोरग्राउंड लोडर हमारा ट्रू हो चुका है सबके लिए। देखिएगा तो हम लोग वापस आ जाते हैं एंड सिंपली ऑल ऑल क्विज पे क्लिक करेंगे एंड एप्टीट्यूड पे क्लिक करेंगे। ये देखिए परफेक्ट है, ठीक है। तो जितनी भी रिक्वेस्ट जा रही सबके लिए हमारा लोडर कॉन्फ़िगर हो गया। अब इसको, इस लोडर को कॉन्फ़िगर होने के बाद अब इसकी प्रॉपर्टीज को भी आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो। बहुत बहुत लोग प्रॉपर्टीज नहीं समझ रहे होंगे, तो इस इस लोडर का आप बैकग्राउंड कलर रेड, नीला, पीला, हरा, लाल, काला, नीला जो भी करना है कर सकते हो। टेक्स्ट वगैरह लिख सकते हो। ये देखनी कहाँ से आपको, ये आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट से यहाँ से देख सकते हो। ये देखिए, ठीक है। सो आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे यहाँ ये देखिए, जहाँ आपने टैग यूज़ किया था ना, जो आपने टैग यूज़ किया था, ये देखिए इस टैग के अंदर आप बहुत सारे एट्रीब्यूट्स यूज़ कर सकते हो। क्या क्या एट्रीब्यूट्स यूज़ कर सकते हो, देखिए एट्रीब्यूट्स यूज़ कर सकते हो। देखिए ये एट्रीब्यूट्स, एट्रीब्यूट्स कहाँ गए भैया, ये सारे एट्रीब्यूट्स यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बी जी एस कलर, तो बैकग्राउंड स्पिनर कलर, जो पहले स्पिनर दिखा था उसका कलर चेंज करने के लिए, बट हम लोग फोरग्राउंड पे कर रहे हैं काम, तो ये देखिए फोरग्राउंड कलर एफ जी एस, ठीक है, एफ जी एस यूज़ करेंगे और अपना कलर पास कर देंगे। तो आप कलर चूज कर सकते हो, या फिर हम लोग अगर हम लोग को यही कलर चाहिए तो हम लोग अपने कलर का कोड निकाल लेते हैं, ठीक है। तो हम लोग आते हैं एंड इस कलर का कोड यहाँ पे से निकाल लेते हैं एंड ये देखिए ये कोड है हमारा, इसको कॉपी कर लेते हैं एंड एफ जी एस कलर हम लोग यूज़ करेंगे, आएंगे अपने यहाँ पे एंड हम लोग यहाँ पे यूज़ किए थे तो इसको बड़ा कर लेते हैं एंड यहाँ लोडर यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है। एज अ एट्रीब्यूट यूज़ करना है F G S colour and अपना कलर सिंपली यहाँ पेस्ट कर देना, सेव कर देना, ठीक है। तो ये देखो ये एज अ एट्रीब्यूट है। अब देखिए आपका कलर फोरग्राउंड कलर चेंज हो गया होगा, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे जो लोडिंग हो रहा था उसका कलर बदल गया। इवन आप टेक्स्ट भी लिख सकते हो कुछ, तो इसी के बगल में एक एट्रीब्यूट और लगा दिए टेक्स्ट एंड यहाँ लिख दिए प्लीज वेट, प्लीज वेट। तो मैंने यहाँ पे एक प्लीज वेट लगा दिया, तो अब क्या होगा, ये देखिए प्लीज वेट भी आएगा। एंड इवन इसका टाइप भी चेंज कर सकते हो, बहुत सारे अवेलेबल हैं। यहाँ पे जो ये सर्कल घूम रहा है इस तरीके से बहुत सारे लोडर अवेलेबल हैं, बट अभी भी हमारा देखो यहाँ पे ये वाला कलर वही है, तो इसको बोलते हैं बेसिकली प्रोग्रेस। तो हम लोग यहाँ पे आते हैं एंड प्रोग्रेस पीजी, देखिए पीजी कलर भी हम लोग चेंज कर सकते हैं, progress bar colour, progress bar colour, तो हम लोग इसी को कॉपी कर लेते हैं एंड इधर पेस्ट कर देते हैं एंड यहाँ कर देते हैं पीजी कलर, P G P G colour, ठीक है, सेव कर देते हैं एंड वापस आ जाते हैं। कलर चेंज नहीं हुआ, कलर चेंज नहीं हुआ, देखते हैं क्या दिक्कत हो गई। तो एक बार देख लेते हैं, P G P B colour है, ठीक है। तो एट्रीब्यूट गलत मत करिएगा, अदरवाइज पी बी कलर है, सेव कर दीजिए एंड वापस आइए। देखिए ऊपर वाला कलर भी चेंज हो गया। एंड इवन इसकी थिकनेस वगैरह भी चेंज कर सकते हो, मोटाई चेंज कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ कर सकते हो यहाँ से देख करके। लोगो साइज भी चेंज कर सकते हो अगर लोगो लगाया है, logo URL, PG, PG direction भी बदल सकते हो, ठीक है। Progress bar direction, all direction types can be, PB, PB direction, PB thickness use कर सकते हो। तो थ्री है, इसको मैं पाँच कर देता हूँ, एक एट्रीब्यूट और यूज़ करूँगा एंड इसको सिक्स कर दूंगा, तो हल्का मोटा हो जाएगा हम लोग का। ये देखिए, ठीक है, हम लोग का मोटा हो गया, हम लोग का मतलब हम लोग का जो प्रोग्रेस बार था वो मोटा हो गया। हैज़ प्रोग्रेस बार, अगर आप इसको ट्रू करोगे तभी प्रोग्रेस बार दिखेगा, अदरवाइज नहीं दिखेगा। टेक्स्ट, टेक्स्ट का कलर भी बदल सकते हो, ठीक है, तो आप यहाँ पे टेक्स्ट का कलर भी बदल सकते हो। तो हम लोग अपना ऊपर वाला यही वाला कलर यूज़ करेंगे अपने टेक्स्ट के कलर के अंदर, सेव कर देते हैं एंड वापस आते हैं। तो आप देखोगे कलर तो चेंज नहीं हुआ, कलर तो चेंज नहीं हुआ। तो टेक्स्ट कलर एक बार आते हैं और देखते हैं। अब I think ये सारे ये सारी चीज़ें आप कर लोगे तो यहाँ हैज नहीं लगा था, ठीक है, तो हेक्सा कलर कोड गलत हो गया, परफेक्ट है, देख लो कलर का, ये देखिए। तो इस तरीके से आप loader कॉन्फ़िगर कर सकते हो। लास्ट चीज़ मैं क्या यूज़ करता हूँ, मैं जब loader लगाता हूँ या कोई चीज़ यूज़ करता हूँ तो मैं बेसिकली यूज़ करता हूँ ब्लर। तो अगर यहाँ पे ब्लर भी आ जाए, जैसे लोडिंग हो रहा है तो बैकग्राउंड की चीज़ ना दिखे, तो मतलब बहुत कमाल की चीज़ लगती है वो, ठीक है। तो हम लोग ब्लर यूज़ करेंगे। तो ब्लर का एक ऑप्शन है, अगर आप यहाँ हो तो कर तो बहुत सारी चीज़ सकते हो, बट यहाँ पे आप देखो ब्लर, ब्लर, ब्लर करने के लिए हमें मिला है, हम्म, देखते हैं, नीचे आते हैं, देखते हैं, नीचे आते हैं, ठीक है। तो ब्लर करने के लिए हमें यहाँ पे एक डायरेक्टिव मिल, मिला हुआ है, डिप बेसिकली मिला है, और एक एट्रीब्यूट है N G X E Y loader blurred, और ब्लर्ड की वैल्यू हम देख सकते हैं। तो इसको कॉपी करते हैं, फिर मैं आपको समझाता हूँ। एंड इसको मैं इधर पर नीचे रखूंगा, यहाँ पे इसको मैं यहाँ पे रखूंगा। अब क्या होगा कि जो चीज़ आप इसके अंदर रख दोगे ना, जब loader दिखेगा इसके अंदर वाली चीज़ ब्लर दिखेगी। तो मैं क्या करूंगा यार, मैं अपना नैव बार और अपना कंटेंट, यही दोनों मेरा कंटेंट है, इसको उठाऊंगा एंड इसके अंदर चिपका दूंगा बस। तो हमारा दोनों चीज़ जब loader दिखेगा तो हमारी ये दोनों चीज़ ब्लर दिखेगी, अब दिखेगा, ठीक है। सो मैं क्या करता हूँ, ये देखिए परफेक्ट है। तो अब हमारा क्या है कि हमारी वेबसाइट बहुत कूल लग रही है। इवन ब्लर आप कम कर सकते हो, यहाँ दस है, यहाँ आप सिक्स कर सकते हो, तो ब्लर हल्का कम हो जाएगा, ठीक है। तो आप अगर आप लॉग आउट हो, सिंपली लॉग इन करोगे यहाँ पे, ठीक है। चलो भैया मैं लॉग इन कर लेता हूँ। तो लॉग इन करते समय ही loader दिखेगा, ये देखिए सारा कंटेंट लोड हो गया, then अपने आप से loader ऑटोमेटिकली हाइड हो जाएगा, ये देखिए परफेक्ट है। एंड then हम लोग परफेक्ट है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है। एंड अब हमारी वेबसाइट मतलब एक नंबर की प्रीमियम वेबसाइट लग रही है, ठीक है। तो अभी हम लोग सर्वर साइड कैलकुलेशन नहीं कर रहे हैं, बट हम लोग सर्वर साइड कैलकुलेशन करेंगे। कुछ लोग ज़्यादा रिस्पॉन्स नहीं दे रहे हैं, तो आप लोग अगर रिस्पॉन्स नहीं दोगे तो फिर मैं प्रोजेक्ट आगे कैसे कंटिन्यू कर पाएँगा कर पाऊंगा। आपको वीडियो को लाइक करना और शेयर करना है, तभी आप चीज़ें अच्छे से सीख पाओगे और मैं आपको अच्छे से चीज़ें सिखा पाऊंगा। तो इस वीडियो में हम लोगों ने अच्छे से loader को कॉन्फ़िगर कर लिया। इस loader को बहुत सारे तरीके से, एन नंबर ऑफ तरीके से कॉन्फ़िगर कर सकते हो, बट हम लोगों ने सिर्फ तीन स्टेप में पूरा पूरा loader कॉन्फ़िगर कर लिया था। उसके बाद हम लोगों ने इसकी अपीयरेंस को भी चेंज कर दिया। अब loader की loader के टाइप को भी बदल सकते हो, इसमें बहुत सारे तरह के loader अवेलेबल हैं, तो एन नंबर ऑफ तरीके लोडर्स अवेलेबल हैं। मैं आपको दिखा दूं कहीं, तो अगर हम डेमो पे चलते हैं तो यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे आप देखो तो अवेलेबल स्पिनर्स, ये देखें, इसमें से आप कोई भी स्पिनर यूज़ कर सकते हो, ठीक है। इसमें से आप कोई भी स्पिनर यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी यूज़ करो। हम लोग का ये वाला लगा हुआ शायद, तो आप इसमें बदल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो कैसे करना है आप इसको एक्सपेरिमेंट करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करिए, करके मेरा मोटिवेशन बढ़ा सकते हो, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियोस आपके लिए लाता रहता हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो, और, और हाँ भाई, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, जिससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता हो और मैं ऐसी वीडियोस आपके लिए लाता रहता हूँ। इस वीडियो में इतना रखते हैं, मैं मिलता हूँ इस वीडियो, इस वीडियो सीरीज के नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।